हेलो दोस्तों, मैं हिमानी आप सबका स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel honest Himani पे। तो दोस्तों, मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ आप ही लोगों की डिमांड की हुई एक रेसिपी जो कि है इलेक्ट्रॉनिक तंदूर में बना हुआ तंदूरी केक। तो दोस्तों, मैं इस कुकिंग के साथ ही आज आप लोगों के साथ कुछ ऐसे पॉइंट्स भी शेयर करूँगी जो कि डेफिनेटली मुझे लगा कि आप लोगों के साथ शेयर करना ज़रूरी है, क्योंकि ये थोड़ा सा डिफरेंट स्टाइल है कुकिंग का। और जितना कि मुझे उम्मीद है शायद ही आपको आने वाले टाइम में भी अगर इसका कोई वीडियो आप देखेंगे तो शायद ये डिटेल्स आपके साथ कोई शेयर ना करे, क्योंकि ये मुझे लगा बहुत ज़रूरी है इन्फॉर्मेशन शेयर करना, तो मैं आपके साथ ये शेयर कर रही हूँ। बेसिकली तंदूर में बना हुआ केक अच्छा बनता है, टेस्ट में बहुत ही अच्छा। जैसा कि मैं दो और तरीके से केक बना लेती हूँ, कुकर में भी और माइक्रोवेव में भी। टेस्ट ऑलमोस्ट सबका सिमिलर होता है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है और बहुत टेस्टी केक बनता है। टाइमिंग को भी अगर मैं बोलूँ तो सबसे कम टाइम में माइक्रोवेव में केक बनता है, कुकर में भी टाइम लेता है और तंदूर में कुकर से कम टाइम लेता है, जो कि अप्रॉक्सीमेटली मेरा हाफ एन आवर में तंदूर में कुक हुआ है। बट उसमें जो मैं बेसिकली दो तीन प्रॉब्लम फेस करी मैंने, मैं आप लोगों के साथ वो शेयर करने जा रही हूँ। तंदूर में, इलेक्ट्रॉनिक तंदूर में जब आप केक कुक कर रहे हैं तो आप जो आपका मोल्ड आता है, केक मोल्ड, जो टिन मोल्ड बेसिकली इसमें यूज़ करते हैं, क्योंकि ये बहुत हीटअप होता है तो इसमें आप और कोई नहीं यूज़ कर सकते हैं। टिन मोल्ड को आप एक तो उसको फर्स्टली याद से कवर करके ही उसको एल्युमिनियम फॉइल से अच्छे से डबल लेयर से कवर करके ही कुक होने डालें, अदरवाइज़ आपका केक बर्न हो जाएगा। फर्स्ट अटेम्प्ट में मैंने जो केक बनाया तंदूर में वो थोड़ा सा बर्न हो गया, क्योंकि मैंने उसको ओपनली ही उस तंदूर में डाल दिया था, जो कि मेरी एक मिस्टेक थी। बट सेकंड टर्न में जब मैंने उसको डाला तो मैंने उसके ऊपर डबल लेयर कर दी थी एल्युमिनियम फॉइल की, जिसके कारण वो बर्न होने से बच गया। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। कोई भी आपको बताए कि उसमें आप ओपनली कुक होने के लिए डाल सकते हैं, वो बिल्कुल गलत बताया जाएगा। कभी भी उसमें आप ओपन होने के, ओपन के ओपन केक आप डालेंगे कुक होने के लिए तो वो हमेशा बर्न ही होगा, क्योंकि उसमें हीट बहुत तेज़ होती है, तो उसमें आपको ध्यान रखना होता है। और सेकंड थिंग जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगी कि उसमें जो होता है आप बैटर बहुत कम डालिए, क्योंकि मैं आपको को उसमें जैसे आपके साथ शेयर करूँगी उसमें मैं आपको वो मेज़रमेंट्स जो के जो कप्स आते हैं मैं वो भी आपको दिखाऊंगी। उन कप्स को आप देखेंगे, उनके मेज़रमेंट के हिसाब से आप देखेंगे तो आप अगर वो उतनी ही क्वांटिटी में लेंगे जितना कि बेसिकली केक के लिए बताया जाता है, एक कप मैदा, तो अगर उस अमाउंट का आप केक उसमें बनने डालेंगे तो वो बनेगा बिल्कुल श्योर और अच्छे से बनेगा, बट एक स्टेज पे आपको प्रॉब्लम आएगी क्योंकि मेरे वाले तंदूर की हाइट उतनी नहीं है, उसकी एंट्री और एग्जिट पॉइंट जहाँ पर से ट्रे इंसर्ट करते हैं वहाँ से वो स्टक हो गया था। निकालने के टाइम जब मैंने उसको पुल आउट किया तो वहाँ पर वो अटक गया था। मुझे हल्का हल्का फिर उसको बंद करके तंदूर को नाइफ़ और स्पून की हेल्प से उसको पुश करना पड़ा नीचे, then मैं उसको बाहर निकाल पाई। तो ये दो बेसिकली प्रॉब्लम जो मैंने फेस की। तो it means आपको वहाँ पे केक का अमाउंट कम रखना है जो बैटर आप डालेंगे, जो कि मैंने सेकंड टाइम में जो सेकंड अटेम्प्ट किया था उसमें मैंने हाफ अमाउंट कर दिया था, तो उसमें वो ईजिली कुक हो गया। तो जो मैं थोड़ा सा प्रॉब्लम फेस कर रही हूँ, डेफिनेटली आप केक रोज़ रोज़ तो बनाते नहीं हैं और जब भी बनता है तो सभी लोग चाहते हैं कि हम लोग खाएं और अच्छे से खाएं, तो वो आप इतना कम अमाउंट अगर आप डालेंगे तो वो आपका जो है बहुत थोड़ा बनेगा। तो इसीलिए मैं प्रेफर करती हूँ कि आप अगर आपके पास इलेक्ट्रॉनिक तंदूर है आप ट्राई कीजिए, आप बना लीजिए, बहुत अच्छा है। बट आप कुकर में भी ट्राई कर सकते हैं। और अगर आप कुकर में केक बनाने की रेसिपी जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख भेजिएगा, मैं आपके साथ आने वाले समय में कुकर में भी केक बनाने की रेसिपी शेयर करूंगी। और इसी के साथ अपने वीडियो को बहुत ज़्यादा लंबा ना रखते हुए मैं आप, आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ अपने कुकर तंदूर में बने हुए केक की रेसिपी। आइए मज़ा लेते हैं तंदूरी केक का।
तो दोस्तों, केक बनाने के लिए सबसे पहले हम केक मोल्ड लेते हैं और उसके बॉटम साइज़ का हमें एक सर्कल पेपर कट करना है। ये पेन या पेंसिल की मदद से आप ड्रॉ कर सकते हैं और फिर उसे सीजर से इस तरह से कट कर लें। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट साइज़ का पेपर कट हुआ है, बिल्कुल परफेक्टली आ रहा है। अब हमें इसे ग्रीसिंग करना है। इसके लिए आप मेल्टेड घी या बटर या ऑयल कुछ भी ले सकते हैं। अब हम लेते हैं एक चौड़ा बर्तन, एक स्ट्रेनर, जिसमें कि हमारा आराम से केक का बैटर मिक्स हो जाए। और ये है हमारे केक के मेजरिंग कप्स एंड स्पून्स, ये आपको बाज़ार में कहीं भी इजीली मिल जाएंगे। अब हम हाफ कप मैदा लेते हैं और इसी के साथ हम लिखते हैं approximately full cup powdered sugar और इसके साथ हम लेते हैं हाफ स्पून कोकोआ पाउडर। इन सबको हमें डाल के अभी स्ट्रेनर में छान लेना है। तो जितने भी ड्राई इंग्रेडिएंट हैं उन्हें हमें एक साथ छानना है। अब सबसे छोटा जो केक स्पून है उसमें मैं हाफ स्पून बेकिंग पाउडर ले रही हूँ और हाफ स्पून बेकिंग सोडा। ये सब ड्राई इंग्रेडिएंट एक साथ आपको छानने हैं जिससे कि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इन्हें अच्छे से हमें स्ट्रेनर को हिलाते हुए छान लेना है। और अगर आपको कुछ मोटे पीसेस नज़र आ रहे हैं तो उन्हें एक स्पून की हेल्प से क्रश करते हुए हमें इन्हें अच्छे से छान लेना है। और नीचे जो हमें पाउडर मिलेगा पूरा छानने के बाद, अगर वो प्रॉपरली मिक्स नहीं हुआ है तो उसे पहले एक बड़े स्पून की हेल्प से हमें अच्छे से मिक्स कर लेना होगा, अदरवाइज़ आपका केक प्रॉपर नहीं बन पाएगा।
नीचे जो भी हमें पाउडर मिला है, ये देखिए ये प्रॉपर मिक्स नहीं है तो इसे अच्छे से बड़े स्पून से पहले मिक्स कर लें, तभी इसमें लिक्विड ऐड ऑन करें, जिससे कि ये और बढ़िया बनेगा। ड्राई इंग्रेडिएंट अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब मैं इसमें सबसे पहले ऐड कर रही हूँ मेल्टेड बटर, जो कि बड़े वाले कप का वन थर्ड पार्ट है। और ये मैंने डाला है चॉकलेट एसेंस, ये आप दो तीन ड्रॉप डालें। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये मैं हाफ अमाउंट में बना रही हूँ, जनरली मैं वन कप मैदा और सब ये अमाउंट उसी हिसाब से लेती हूँ, तो उसी हिसाब से अब मैं हाफ बना रही हूँ तो मुझे अब अमाउंट हाफ करना होगा। बीच में मैंने ऐड किया है वन फोर्थ बड़ा कप मिल्क का, और अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ और ये मुझे अभी भी ड्राई लग रहा है, तो अकॉर्डिंगली मुझे इसमें थोड़ा थोड़ा मिल्क ऐड करते रहना होगा। अब मैं इसे विस्कर की मदद से मिक्स कर रही हूँ और ये मुझे ड्राई लग रहा है, तो अकॉर्डिंगली मैंने थोड़ा थोड़ा मिल्क डाला है। बहुत ज़्यादा मिल्क एक साथ डालने पे ही आपका वाटरी हो सकता है, जिससे आपका बैटर ख़राब हो सकता है। तो थोड़ी थोड़ी देर में थोड़ा थोड़ा अपना इसमें मिल्क ऐड करें, जिससे कि आपको बिल्कुल सही अंदाज़ा हो जाएगा कि कितना मिल्क डालना है। ये बचा हुआ मिल्क भी मैंने इसमें डाल दिया, जो कि अप्रॉक्सीमेटली मेरा हाफ कप लग गया है। अब आप देख सकते हैं रिबन शेप में ये नीचे गिर रहा है। ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी होती है एक केक बैटर की। अब हम इसे ग्रीस किए हुए टिन मोल्ड में शिफ्ट कर लेंगे। और मुझे क्योंकि इसमें थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स पसंद है तो मैं इसमें वॉलनट ऐड कर रही हूँ। तो इन्हें अच्छे से इसमें डाल के मिक्स कर लें और बिल्कुल जब आपको टिन मोल्ड में शिफ्ट करना है उसी समय ऐड करें, अदरवाइज़ ये नीचे बैठ जाते हैं। और इन्हें आप इसमें डालकर पूरा अच्छे से बैटर इसमें शिफ्ट शिफ्ट करने के बाद इसे हल्का सा टैप करें, जिससे कि इसमें अगर कुछ बबल्स हैं तो वो निकल जाएं। अब जैसा कि मैंने बताया था, इसे फॉइल से अच्छे से रैप कर लें। इस पर मैंने डबल लेयर फॉइल लगाया है और बिल्कुल शेप वाइज रैप कर दिया है। और ये आप देख सकते हैं प्रीहीटेड तंदूर है, दो से तीन मिनट के लिए मैंने उसे प्रीहीट कर लिया है। अब आप इसमें ये केक मोल्ड आराम से इंसर्ट कर सकते हैं और साथ ही जो नीचे आपका ग्लास व्यू लगा है उससे आप आसानी से अंदर देख सकते हैं। सात मिनट के लिए तंदूर को ऑन रखा है मैंने, उसके बाद तीन मिनट ऑफ किया है। इसी तरह से मैंने फिर से सात मिनट ऑन, तीन मिनट ऑफ करके इसी तरह तीन बार मैंने इसको टोटल आधा घंटा के लिए पकाया है। आप देख सकते हैं कि नाइफ बिल्कुल क्लियर निकल आया है। It means ये परफेक्टली कुक हो चुका है। अब हम इसे डीमोल्ड कर लेते हैं। ये पूरा पक गया है। इसे डीमोल्ड करने के लिए हमें सबसे पहले नाइफ की हेल्प से इसके चारों तरफ से कॉर्नर्स छुटा लेने हैं। वैसे तो हमने इसकी ग्रीसिंग की थी, पर फिर भी कुकिंग के दौरान हल्का से ये कॉर्नर्स पे चिपक जाता है, जो कि सिंपल नाइफ की हेल्प से निकल आता है या फिर किसी स्पून की हेल्प से भी आप उसे छुड़ा सकते हैं कॉर्नर से। अब हमें इसे उल्टा करके किसी प्लेट में और हल्के हल्के टैप करना है तीन चार बार।
और उससे आप देखेंगे ये कितनी आसानी से निकल आया है और पूरा कुक हो चुका है केक। ये लेयर हम उतार देते हैं जो हमने ये पेपर की लगाई थी। आप ब्राउन पेपर भी यूज़ कर सकते हैं, वाइट पेपर भी, और आपको ऊपर ही एक ड्राई फ्रूट का पीस भी दिख रहा होगा। और अब हम इसे पलट लेते हैं। पलटने के बाद आप देख सकते हैं ना ये पीछे से कहीं जला हुआ था ना आगे से कहीं जला हुआ था। जो मैंने बताया था कि मेरा पहले वाला केक जल गया था, उसका वीडियो मैं अभी आगे आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। और अब इसे हम कट करके देखते हैं गरम गरम में ही कि ये कैसा बना है। तो देखिए ये बिल्कुल परफेक्ट कुक है। और ये सबसे पहले आपको दिखाती हूँ स्पंज आपको। ये देखिए कितना स्पॉन्जी बना है और खुशबू बहुत अच्छी आ रही है और डेफिनेटली गरम गरम का टेस्ट ही अलग होता है, तो मैं इसे टेस्ट किए बिना नहीं रह पा रही हूँ। और इसका टेस्ट बहुत अच्छा है, स्पंज भी इसमें काफ़ी अच्छा आया है और ये प्योर एगलेस केक है, तो इसे आप अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि मैं अपने फर्स्ट ट्राई की वीडियो भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, तो आप देख सकते हैं कि इसको भी मैंने डबल लेयर एल्युमिनियम फॉइल से किस तरह से कवर किया हुआ है और केक की हाइट देख सकते हैं आप कितना अच्छे से राइज हुआ है, कितना अच्छे से बना है। सिर्फ एक कमी रह गई है, ऊपर से हल्का सा बर्न हुआ है जो कि आपको दिख भी रहा होगा डार्क ब्राउन कलर। तो उसके लिए मैंने आपको बताया ही दिया है कि इसको फॉइल से कवर करना है और हाइट के कारण ही इसे निकालने में भी दिक्कत आई थी। तो मेरे बनाए इस एगलेस केक की वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में लिख भेजिएगा। इसमें आप वॉलनट की जगह कोई और भी ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हैं। अगर आप ड्राई फ्रूट नहीं पसंद करते हैं तो आप प्लेन भी खा सकते हैं, चोको चिप या कुछ भी आप इसमें ऐड ऑन कर सकते हैं। स्पंज आपको दिख ही रहा है कितना बढ़िया उठा है। तो मुझे इंतज़ार रहेगा आप लोगों के कमेंट्स का। तो मिलते हैं मेरे आने वाले नए वीडियो में। Okay, bye.